क्या आपको पता है कि इंडिया में सबसे बड़ा रेल्वे इस्टेशन कौन सा है तोटल रेल्वे प्लैटफॉर्म के हसाब से surprisingly number one पे आता है हावडा इस्टेशन हावडा स्टेशन में total 23 प्लैटफॉर्म मौझूद है जी हाँ, more than a million people every single day सेकंड नमबर पे आता है सियालदा रेलवे स्टेशन जहां total 20 platforms मौझूद है जो की हावडा के बाद आता है ranking के मामले में थार्ड नमबर पे आता है मुंबई का छत्रपती सिवाजी टर्मिनस और यहाँ पे total 18 platforms मौझूद है फोर्थ नमबर पे platform के हिसाब से rank पे new daily railway station आता है और यहाँ total 16 platforms मौझूद है और सबसे ज़्यादा train पास होने के मामले में new daily railway station नमबर वन पे है सबसे ज़्यादा trains यहीं से पास होती है और यहाँ पे करीब half million यानि 5 लाख लोग daily आना जाना करते हैं और भी मैं आपको कुछ interesting जानकारी देना चाहता हूँ इसी के साथ साथ बहुत महस्त की longest railway station यानि लंबाई के मामले में इस होता है ने station यहाँ से शुरू होता है और वहाँ तक खत्म होता है तो लंबाई के मामले में यूपी का जो गोरखपूर है न वो सबसे लंबा station है गोरखपूर टोटल 4,483 feet यानि करीब 1.3 km लंबा है मतलब सोच रहे हो खुद station ही 1.3 km लंबा है और अगर पूरे धर्ती की बात करें पूरे विश्व की बात करें तो Grand Central Terminal, New York City, America सबसे बड़ा station है number of platforms के मामले में और यहां टोटल 44 platforms मौझूद है जो की पूरे धर्ती का सबसे बड़ा platform है और एक amazing fact मैं आपको बताना चाहता हूँ train के बारे में कि इंडिया में जितनी भी ट्रेंस की पटरी है न जितना भी बिचा हुआ है अगर हम लोग इंडिया के अंदर मौझूद सारे rail lines को एक के बाद एक करके लंबा करके रखे न एक के बाद एक तो धर्ती को 1.5 ताइमस डेड़ बार घेर लेगी इतना लंबा complex route फैला हुआ है इंडिया में और एक फैक्ट यह है कि पूरे इंडिया में daily 23 million पैसेंजर यानि 2 करोड 30 लाख लोग daily train से आना जाना करते हैं I hope यह amazing facts आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा ऐसी ही और वीडियो के लिए इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चानल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर अन कर लेना